Hello everyone, welcome to my channel. आज मैं बनाने जा रही हूँ odisha famous chhena poda. ये हमारे उड़ीसा का एक फ़ेमस मिठाई है। ये एक चीज़ केक है जो बहुत फेमस है उड़ीसा में। आज मैं इसको ऑथेंटिक तरीके से बना के दिखाऊंगी, तो फिर चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। chhena poda बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है डेढ़ लीटर दूध। तो दूध को सबसे पहले गरम कर लेंगे और दूध से हम छेना निकाल लेंगे। तो पहले दूध को बॉईल होने देंगे, उसके बाद इसमें हम डालेंगे विनेगर। तो थोड़ा-थोड़ा विनेगर हम इसमें डालेंगे और इसको मिक्स करते रहेंगे और थोड़ी ही देर में आप लोग देख सकते हैं हमारा छेना अलग हो गया है। तो यहाँ पर छेना अलग हो गया है, पानी अलग हो गया है। इसको ज़्यादा कुक नहीं करेंगे। अब इसको हम छान के निकाल लेंगे। अब छेना में डालेंगे हम पानी, अच्छे से इसको वॉश कर लेंगे। अब हम छेना को डालेंगे एक बर्तन में। इसमें डालेंगे तीन से चार चम्मच सूजी, आधा कप चीनी, अच्छे से इसको मिक्स करेंगे। अब हम इसमें डालेंगे छेना का पानी, अच्छे से मिक्स करेंगे। जब ये अच्छे से स्मूथ हो जाए तब इसमें हम डालेंगे इलायची पाउडर, black pepper powder, एक चम्मच देसी घी। अब इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे जब तक ये पूरी तरह से स्मूथ ना हो जाए। थोड़ा-थोड़ा बीच में हम इसमें छेना का पानी डालते रहेंगे और मिक्स करते रहेंगे। तो यहाँ पर हमारा छेना पोड़ो का बैटर तैयार हो गया है। अब हम मोल्ड को तैयार कर लेंगे। मोल्ड के चारों तरफ हम अच्छे से घी लगा लेंगे। अब हम इसमें बटर पेपर लगा लेंगे। बटर पेपर के ऊपर भी थोड़ा सा घी हम लगाएंगे। अब हम बैटर को डालेंगे मोल्ड में। कढ़ाई को हमने पहले से ही प्रीहीट कर लिया था। कढ़ाई के नीचे हमने नमक डाला है। अब हम मोल्ड को कढ़ाई के अंदर रखेंगे, अच्छे से इसको कवर करेंगे और एक घंटा के लिए इसको लो फ्लेम में कुक करेंगे। एक घंटा हो गया है और हमारा chhena poda भी बनके तैयार हो गया है। अब इसको हम बाहर निकाल देंगे। अब इसको हम हल्का सा ठंडा करेंगे, उसके बाद इसको हम डिमोल्ड करेंगे। तो ये देखिए यहाँ पर हमारा chhena poda हल्का सा ठंडा हो गया है, इसको हम डिमोल्ड करेंगे। अब हम बटर पेपर को निकाल देंगे। तो ये देखिए यहाँ पर हमारा chhena poda बनके तैयार हो गया है। अब हम इसको कट करेंगे।
तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं हमारा chhena poda बनके तैयार हो गया है। वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। फिर मिलूंगी एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय। THANKS FOR WATCHING.